Good morning to everyone. Class, कल के वीडियो एक्सप्लेनेशन में हमारा जो चैप्टर चल रहा था ठोस अवस्था यानी कि सॉलिड स्टेट, इनमें हम टॉपिक कर रहे थे analysis of cubic unit cells, यानी कि जो हमारी घनीय एकक सेल होती है उसके कुछ गुणों का विश्लेषण हम पढ़ रहे थे, जिसमें हमने परमाणु त्रिज्या, कोर लंबाई तथा दो निकटतम अणुओं के मध्य की जो दूरी होती है उनके बीच में संबंध पढ़ा था, आर, डी और ए के बीच में रिलेशन पढ़ा था। एंड हमने पढ़ा था प्रति एकक सेल में कुल कितने परमाणु आ सकते हैं, यानी कि पर यूनिट सेल आखिर टोटल कितने एटम्स प्रेजेंट हो सकते हैं, जिसमें मैंने आपको कहा था कि किसी यूनिट सेल में किसी कितने एटम की भागीदारी होती है ये नहीं पढ़ना है हमें, हमें ये निकालना है कि पूरा परमाणु अगर आना चाहे तो कितने परमाणु जो है वो आ सकते हैं। जिसमें हमने देखा था कि जो सिंपल क्यूबिक लैटिस होता है, यानी जो हमारी आद्य एकक सेल होती थी उसमें आठ कोनों पर जो परमाणु उपस्थित होते थे उनकी जो भागीदारी होती थी वो सिर्फ एक बटा आठ होती थी एक परमाणु की। तो आठ परमाणुओं की भागीदारी कितनी हो जाती थी, आठ गुणे एक बटे आठ, यानी eight into one by eight, eight से एट कट करके जो टोटल नंबर ऑफ एटम्स जो परमाणु की संख्या निकल के आती थी सिंपल क्यूबिक लैटिस में वो वन निकल के आती थी। इसी तरह से बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक में, यानी कि जो हमारी काय केंद्रित एकक सेल होता था उसमें आठ कोनों पर जो परमाणु होते थे उनकी भागीदारी एक बटे आठ होती थी। तो one by eight into eight के हिसाब से जो टोटल नंबर ऑफ एटम होते थे वो वन बनते थे। और एक पूरा का पूरा एक परमाणु जो है वो काय के केंद्र में यानी बॉडी के एकदम सेंटर में प्रेजेंट होता था, उसका पार्टीशन उस यूनिट सेल में कंप्लीट फुल होता था, पूरा होता था, इसलिए हमने उसकी वैल्यू वन ली थी। तो वन प्लस वन टोटल कितना आ गया था, टू। तो बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक में यानी काय केंद्रित एकक सेल में कुल परमाणुओं की संख्या कितनी होगी, दो परमाणु, दो परमाणु एकक सेल। ध्यान रखिएगा ये क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में भी पूछा जा सकता है और आपसे ये फाइंड करने को दो नंबर में आ भी सकता है, find the number of atoms in per unit cell, प्रति एकक सेल में परमाणुओं की संख्या निकालिए। और इसी तरह से फेस सेंटर्ड में यानी कि जो आपका फलक केंद्रित एकक सेल होता था उसमें आठ परमाणु आठ कॉर्नर पे मिलते थे, आठ कोनों पे होते थे, तो एक का भागीदारी एक बटे आठ का, तो आठ का हो जाएगा आठ गुणे एक बटे आठ जो कि एक के बराबर होता है। और छह परमाणु उपस्थित होते थे उसके फलक में, और फलक में उपस्थित जो एक परमाणु होता है उसकी भागीदारी एक एकक सेल में सिर्फ आधी होती है, क्योंकि आधा वो दूसरे एकक सेल में भागीदारी दिखाता है। तो यहाँ पर इसके हिसाब से जो छह परमाणु हैं उनकी तो कुल भागीदारी कितनी हो जाएगी, छह गुणे एक बटे दो, यानी कि six into one by two. Solve किया तो थ्री एटम्स जो है वो निकल के आए थे, तो वन प्लस थ्री मिलकर के four atom per unit cell, यानी कि चार एटम प्रति एकक सेल, चार परमाणु प्रति एकक सेल संख्या निकल के आई थी। इसके बाद मैंने आपको उप सहसंयोजन संख्या के बारे में बताया था, कोऑर्डिनेशन नंबर के बारे में बताया था। कोऑर्डिनेशन नंबर का मतलब क्या होता है कि थ्री डी स्पेस में जब हम एक पूरा क्रिस्टल बनाते हैं तो उस कंडीशन में एक परमाणु के चारों तरफ, चारों का मतलब हो गया कि थ्री डी स्पेस में उसके हर दिशा में कितने परमाणु जो है आ सकते हैं किसी एक क्रिस्टल निकाय में या एक क्रिस्टलीय पदार्थ में, वो उसकी कोऑर्डिनेशन नंबर यानी कि उपसहसंयोजन संख्या कहलाती है। अगर इसकी डेफिनेशन अगर हम कहें तो इस तरह से कह सकते हैं कि जालक में यानी ब्रेविस में एक परमाणु के चारों ओर उपस्थित निकटवर्ती परमाणुओं की संख्या को प्रदर्शित करता है, यानी कि total number of atoms present around an atom in a lattice is called its coordination number. मैं डायग्राम के थ्रू आपको दिखाता हूं, थोड़ा सा आपको समझ में आएगा। तीन ही पढ़ने हैं आपको, सिंपल क्यूबिक में, बॉडी सेंटर्ड में और फेस सेंटर्ड में कोऑर्डिनेशन नंबर आपको ध्यान रखना है फिगर के साथ। तो ये यहाँ पर फिगर देखिए बना हुआ है, फिगर में आपको एटम्स दिख रहे हैं। ये आपका अगर एक एटम लिया जाए तो इसके आठों तरफ आठ एटम आ सकते, सॉरी जब सिंपल क्यूबिक होता है तो उसमें छह तरफ एटम आ सकते हैं, ऊपर नीचे दाएँ बाएँ मिला करके, ऊपर नीचे दाएँ बाएँ आगे पीछे, क्योंकि बॉडी में तो कोई है नहीं, बीच में तो सेंटर में कोई एटम है नहीं, सिर्फ कॉर्नर पे एटम प्रेजेंट है। तो उस कंडीशन में एक एटम के सिर्फ छह साइड में और एटम आ सकते हैं, छह परमाणु और आ सकते हैं। तो इसकी जो कोऑर्डिनेशन नंबर है वो कितनी हो जाएगी, सिक्स हो जाएगी, यानी कि जो आपकी उपसहसंयोजन संख्या है वो छह हो जाएगी। वहीं पर अगर बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक है यानी कि काय केंद्रित घन है तो उस अवस्था में एक के चारों तरफ मतलब हर दिशा में आठ आ सकते हैं। कैसे, ये तो समझना बहुत आसान है। देखिए कैसे बॉडी सेंटर्ड का केस कुछ इस तरह से होगा, या आप यहाँ पर फ्रेशली बना के देख लो। ये मैंने एक क्यूब बना दिया, बॉडी सेंटर्ड का मतलब बीच में एक एटम रखा होगा। अब इसी एक एटम की बात कर लो, इसके हर दिशा में कहाँ कहाँ एटम होते हैं, एक एटम यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, आठ विभिन्न कोनों में इसके आठों तरफ जो है एटम यानी परमाणु जो है वो पाया जा रहा है। तो उस अवस्था में इसके हर दिशा में कितने एटम आ सकते हैं, एट एटम। तो इसका कोऑर्डिनेशन नंबर क्या हो गया, सिंपल, ये सीधे सीधे कितना हो गया, एट हो गया। वहीं पर जब फलक केंद्रित होता है, फेस सेंटर्ड होता है, तो फेस सेंटर्ड के केस में कितने आ सकते हैं, टोटल बारह, यानी कि उनका कोऑर्डिनेशन नंबर कितना होता है, ट्वेल्व होता है। फलक केंद्रित घन में जो उपसहसंयोजन संख्या होती है यानी एक परमाणु के चारों ओर बारह अन्य परमाणु जो है वो उपस्थित हो सकते हैं। तो ये था कोऑर्डिनेशन नंबर, ध्यान रखिएगा। एंड इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट, घनीय क्रिस्टल का घनत्व यानी कि डेंसिटी ऑफ क्यूबिक क्रिस्टल कैसे फाइंड करते हैं, क्या उसका फॉर्मूला होता है। तो साइंस में हम डेंसिटी को रो से डिनोट करते हैं और डेंसिटी का फॉर्मूला क्या होता है, मास पर यूनिट वॉल्यूम, यानी द्रव्यमान बटे आयतन। ये शायद आपको पता होगा, द्रव्यमान प्रति इकाई आयतन जो है उसे ही हम क्या कहते हैं, घनत्व कहते हैं। फॉर्मूला यही रहेगा, लेकिन इस फॉर्मूला को यहाँ पर सॉल्व करके कुछ वैल्यूज हम निकालेंगे, तो ध्यान दीजिएगा। अगर हम rho is equal to mass per unit volume formula लिखें तो मास किसका, भाई हम डेंसिटी किसकी निकालने वाले हैं, हम डेंसिटी निकालने वाले हैं क्यूबिक क्रिस्टल की। अगर हम एक यूनिट की एक यूनिट जो एक घन होता है उसकी डेंसिटी निकाल लें तो जितने क्यूबिक यूनिट आ रही होंगी, जितने भी इकाइयां आ रही होंगी उसको गुणा करके हमें पूरे क्रिस्टल का घनत्व जो है वो पता चल जाएगा। तो देखिए एकक इकाई सेल के लिए यानी पर यूनिट सेल के लिए जब आप डेंसिटी निकालने जाएंगे तो आप फॉर्मूला लगाएंगे mass per unit volume. Mass किसका, एक क्यूबिक का पूरे का मास, यानी एक जो ये क्यूबिक यूनिट है, एक घन इकाई जो है इसका द्रव्यमान बटे इसका आयतन। तो यहाँ पर इसके लिए मास हम यहाँ पर किसका रखेंगे, mass of unit cell. Hindi में मैं बोल दूंगा, नोट आप कर लीजिएगा, बाकी जो आपको नोट सेंड किए जाएंगे उसमें हिंदी में ये चीज लिखी होगी, बटे वॉल्यूम ऑफ यूनिट सेल। इसके बाद अब आप सोचिए कि मास ऑफ यूनिट सेल, इस पूरे यूनिट सेल का जो मास है वो किस पे डिपेंड करेगा। भाई मास यहाँ पर बाहर होगा किसका, बाहर परमाणुओं का होगा ना, ये बंद का थोड़ी होगा। यहाँ पर बंद तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है, जो मास होता है वो तो पार्टिकल्स का होता है, कणों का होता है। तो पार्टिकल्स जो है कहाँ कहाँ प्रेजेंट हो सकते हैं भाई, कॉर्नर पे हो सकते हैं, बॉडी पे हो सकते हैं, फेस पे हो सकते हैं। तो जितने नंबर ऑफ पार्टिकल्स होंगे और एक पार्टिकल का जो मास होगा, एक परमाणु का जो द्रव्यमान होगा, उसमें अगर हम उनके कुल नंबर से, कुल संख्या से गुणा कर देंगे तो हमें पूरे एकक इकाई का, पूरे यूनिट सेल का जो द्रव्यमान है वो पता चल जाएगा। जिन्हें नहीं समझ में आया फिर देखिए यहाँ पर द्रव्यमान किसकी बात कर रहे हैं हम, एक यूनिट सेल के मास की बात कर रहे हैं, द्रव्यमान की बात कर रहे हैं। तो जो द्रव्यमान होता है वो आखिर किसका होता है, वो कणों का होता है। मास जो होता है वो पार्टिकल्स का होता है। तो यहाँ पर जितने नंबर ऑफ पार्टिकल्स एक यूनिट सेल में प्रेजेंट होंगे उनके मास से टोटल नंबर ऑफ पार्टिकल को अगर हम मल्टीप्लाई कर दें तो हमें पूरी यूनिट सेल का मास पता चल जाएगा। तो उस कंडीशन में अब बात करते हैं कि एक एटम का, एक एटम का मास क्या होता है। एक परमाणु का द्रव्यमान निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको उसके टोटल मास को नंबर ऑफ एवोगाड्रो नंबर से क्या करना पड़ेगा, डिवाइड करना पड़ेगा। ये एक एटम का मास है और मान लेते हैं कि जो टोटल एटम्स हैं, टोटल एटम जो हैं वो यहाँ पर यूज हो रहे हैं, उसे हम डिनोट कर रहे हैं किससे, Z से। जो कुल परमाणुओं की संख्या जो है उसे Z से डिनोट किया गया है और एक एटम का जो मास है उसे m upon N A से डिनोट किया गया है यहाँ पर। एंड जो वॉल्यूम है, बताओ भाई, अगर ये क्यूब है तो क्यूब का वॉल्यूम क्या होता है, क्यूब का वॉल्यूम होता है एज का क्यूब, एज यानी जिसे हम कोर कहते हैं उसका क्यूब, एच का क्यूब, यही तो होता था हमारा वॉल्यूम यहाँ पर, तो वो क्या हो जाएगा, ए का क्यूब हो जाएगा। अब एक एटम का mass, total number of atom और वॉल्यूम, इसको अगर हम इस फॉर्मूले में यहाँ पर पुट करेंगे तो उसके अकॉर्डिंग रो की वैल्यू क्या आएगी, देखो rho is equal to formula क्या बनेगा, total number of atom Z है, और एक एटम का मास कितना है, एम अपॉन एन ए के इक्वल है, और यहाँ पर वॉल्यूम कितनी है, ए का क्यूब है, तो उस कंडीशन में रो का पूरा फॉर्मूला क्या बना, Z into M upon A cube into N A. यहाँ पर ए क्या है, ए हमारा एज का लेंथ है, यानी कि जो हमारा कोर है उसकी लंबाई है। वहीं पर एन ए क्या है, एवोगाड्रो संख्या है। जेड क्या है, परमाणुओं की कुल संख्या है कि एक घन में आखिर कितने परमाणु आ रहे हैं, और जो एम है वो क्या है, वो इनका टोटल मास है। तो ये डेंसिटी का फॉर्मूला बनता है जाकर के Z into M upon A cube into N A. अभी मैंने आपको आ, बताया था कि ये जो क्यूबिक लेटिस होती है इसमें सिंपल क्यूबिक, बॉडी सेंटर्ड और फेस सेंटर्ड होने पर आखिर टोटल कितने नंबर ऑफ एटम आ सकते हैं। जैसे अगर आपकी सिंपल क्यूबिक लेटिस होगी तो टोटल नंबर ऑफ एटम कितने निकाले थे आपने, वन, तो z की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन के इक्वल। वहीं पर बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक होगा, बीसीसी होगा, तो z की वैल्यू आपने कितनी निकाली थी, टू निकाली थी, यानी परमाणुओं की संख्या दो थी। और वहीं पर अगर फेस सेंटर्ड होगा तो उस कंडीशन में z की वैल्यू कितनी निकाली थी, फोर निकाली थी। तो ये यहाँ पर आप z की वैल्यू रखकर a की वैल्यू आपको दी होगी, Na की वैल्यू आपको पता होती है, और मास जिस भी एटम की बात करेंगे उसका मास रख करके, जैसे कि अगर वो सोडियम एटम की बात करते हैं तो सोडियम का मास आपको पता होना चाहिए, अगर क्लोरीन की बात करते हैं तो क्लोरीन का मास पता होना चाहिए, बस मास की वैल्यू आपको रखनी है वहां पर, और ये डेंसिटी जो है वो फाइंड कर देनी है। तो ये डेंसिटी का फॉर्मूला है Z into M upon A cube into N A. यहाँ पर डेंसिटी का मतलब है जो हमारा घनीय क्रिस्टल होता है उसके घनत्व से, यानी जो क्यूबिक क्रिस्टल होगा उसकी डेंसिटी से। ये एक यूनिट की डेंसिटी है। अब ऐसी जितनी यूनिट्स प्रेजेंट होंगी, जितनी इकाइयां वहां पर उपस्थित होंगी, उसको आप क्या कर दोगे, इस एक रो से क्या कर दोगे, मल्टीप्लाई कर दोगे, घनत्व से गुणा कर दोगे, तो आपको कुल क्रिस्टल का घनत्व जो है, टोटल क्रिस्टल की जो डेंसिटी है वो फाइंड हो जाएगी। उदाहरण के तौर पे मैं आपको एक न्यूमेरिकल इसमें सॉल्व करके बताता हूँ, ध्यान से जरा उसको देखिएगा और समझने की कोशिश करिएगा। ये फिफ्थ एग्जाम्पल जो यहाँ पर दिया हुआ है, कह रहे हैं लेड सल्फाइड है, यानी कि पीबीएस है, इसकी जो संरचना है, इसका जो स्ट्रक्चर है वो किसके जैसा है, NaCl के जैसा है, सोडियम क्लोराइड के जैसा है। और पीबीएस की इकाई सेल यानी जो यूनिट सेल है उसकी एज लेंथ, कोर की जो लंबाई है वो कितनी दी गई है, 500 पिकोमीटर। एक पिकोमीटर में 10 की पावर माइनस ट्वेल्व मीटर होते हैं।
तो यहाँ पर 500 पिकोमीटर है, इसको हम लोग सेंटीमीटर मीटर जिसमें चाहे उसमें चेंज कर सकते हैं और हमें इसकी डेंसिटी निकालनी है। तो भाई डेंसिटी का फॉर्मूला क्या होता है? Z into M upon A cube into N A. अब जो हमारा NaCl के जैसा अगर स्ट्रक्चर है तो जो NaCl की जो संरचना होती है वो FCC होती है, फेस सेंटर्ड क्यूबिक होता है। और फेस सेंटर्ड क्यूबिक के केस में यानी कि जो हमारा फलक केंद्रित जो घन होता है उसमें परमाणुओं की संख्या कितनी होती है? Z की वैल्यू अभी बताई थी फोर होती है। देखो यहाँ पे Z की वैल्यू कितनी हो जाएगी? फोर हो जाएगी। एज लेंथ ए कितनी दी है? 500 पिकोमीटर। तो एक पिकोमीटर मतलब 10 की घात माइनस बारह, टेन की पावर माइनस ट्वेल्व और मीटर होता है, उसको सेंटीमीटर में चेंज करने जाओगे तो टेन की पावर माइनस टेन सेंटीमीटर आ जाएगा। दो जीरो और दिए हुए हैं, इनको भी हटा दोगे तो जो टोटल वैल्यू आ जाएगी एक ही, वो आ जाएगी फाइव इंटू टेन की पावर माइनस एट सेंटीमीटर। अब मुझसे इसको चेंज करने को मत पूछ लेना वरना थप्पड़ पड़ेगा तुम लोगों को, क्योंकि ये आपको क्लास एट्थ से सिखाया चालू कर दिया था सिखाना कि किस तरह से आप यूनिट्स को चेंज करते हैं। बस मैंने इसकी वैल्यू आपको बता दी, एक पिकोमीटर जो होता है वो टेन की पावर माइनस ट्वेल्व मीटर के इक्वल होता है और जो एक सेंटी एक जो मीटर होता है वो हंड्रेड सेंटीमीटर के बराबर होता है। तो किस तरह से यहाँ पर इसको इन्होंने सेंटीमीटर पे चेंज किया है, अब आप लोग खुद सॉल्व कर सकते हो। And N A Avogadro number जो कि फिक्स रहता है six point zero two two into ten twenty three या six point zero two three into ten twenty three. अब बात आती है मास की। मास का मतलब हमें क्या चाहिए? द्रव्यमान चाहिए। किसका चाहिए? लेड सल्फाइड का चाहिए, जो कि अभी मैंने बताया था कि जिसका भी वो कहें, जो उस फॉर्मूला दिया होगा उसके अकॉर्डिंग ही आपको यहाँ पर मास क्या करना होगा, निकालना होगा। तो यहाँ पर जो हमें निकालना है डेंसिटी, वो लेड सल्फाइड की निकालनी। लेड सल्फाइड का फॉर्मूला होता है पीबीएस। पीबीएस का मतलब हो गया एक लेड एक सल्फर। एक लेड का मास होता है 207, एक सल्फर का मास होता है 32, दोनों को ऐड करोगे कितना आएगा 239। तो देखो एम की वैल्यू कितनी हो गई 239। सारी वैल्यूज को रख दिया, फॉर्मूला लगा दिया, rho is equal to Z into M upon A cube into N A. तो z की वैल्यू 4, m की वैल्यू 239, ए क्यूब की वैल्यू, तो ए की वैल्यू है फाइव इंटू टेन की पावर माइनस एट, इसका क्यूब कर दिया into six point zero two three into ten twenty three. आप सब बहुत अच्छे गणितज्ञ, बहुत अच्छे मैथमेटिशियन है, इस वैल्यू को सॉल्व करेंगे, आंसर आ जाएगा ट्वेल्व पॉइंट सिक्स नाइन। अब जो यूनिट लिखनी है, क्या यूनिट आएगी? एवोगाड्रो नंबर की कोई यूनिट होती नहीं है। नंबर ऑफ पार्टिकल्स, क्योंकि एक संख्या है, इसकी कोई यूनिट नहीं होगी। एटॉमिक मास की यहाँ पर ये जो है, ये हमने ग्राम में लिया हुआ है, तो इसकी जो टोटल यूनिट बनेगी वो जाएगी ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब।
तो ये आ जाएगा 12.69 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। ये एक एग्जाम्पल है, इसको आप खुद से भी सॉल्व करिएगा और बुक में जो और एग्जाम्पल दिए हुए हैं उन्हें सॉल्व करने की कोशिश करिएगा एंड उसमें अगर कोई प्रॉब्लम आती है, कोई कंफ्यूजन आती है तो आप लोग पूछ सकते हैं। तो ये था हमारा डेंसिटी का कॉन्सेप्ट यानी कि घनत्व का उदाहरण। इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक आता है वो है पैकिंग एंड वॉइड्स यानी संकुचन एवं रिक्तियां। संकुचन एवं रिक्तियां का मतलब क्या है? जो हमारे परमाणु होते हैं, जो एटम्स होते हैं, जो मॉलिक्यूल्स हैं, जो आयंस हैं, वो जब क्रिस्टल बनाते हैं तो उसके अंदर आखिर ये किस तरह से पैक किए गए, इनका संकुचन किस तरह से है। और आपको पता होना चाहिए कि जो एटम्स हैं वो उन्हें हम स्फेरिकल मानते हैं, जो परमाणु होते हैं वो गोलाकार होते हैं। तो जो आप गोलों को इस तरह से भी अगर एक दूसरे के बहुत पास-पास भी फिक्स करोगे, देखो पास-पास भी फिक्स करोगे तो भी इनमें कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत क्या रह जाती है, रिक्ति। तो जब परमाणुओं के बीच में, जब एटम्स के बीच में थोड़ी सी रिक्ति रह जा रही है तो ये जो पूरा क्रिस्टल होगा इसमें भी तो कहीं ना कहीं बीच में खाली स्पेस होगा, रिक्त स्थान होगा, तो उसको हम यहाँ पर केमिस्ट्री में कहते हैं वॉइड्स यानी रिक्तियां। तो हमें यहाँ पर पढ़ना है पैकिंग कि किस तरह की पैकिंग हो सकती है, कितने तरह का संकुचन हो सकता है, और वॉइड्स किस किस तरह की रिक्तियां जो हैं वो उत्पन्न हो सकती हैं क्रिस्टल के अंदर, एक क्रिस्टल निकाय के अंदर, एक क्रिस्टल सिस्टम के अंदर किस किस तरह की वॉइड्स जो हैं वो आ सकती हैं। एंड इसी में फिर हम एक और कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे पैकिंग एफिशिएंसी यानी कि संकुचन क्षमता कितनी है। कि आपने तीन तरह के क्योंकि पढ़े, सिंपल क्यूबिक और बॉडी सेंटर्ड, फेस सेंटर्ड, इस हिसाब से जब हम एटम्स को उसमें फिक्स करेंगे जाकर तो उसकी जो पैकिंग एफिशिएंसी है, जो संकुचन क्षमता है, वो कितनी निकल के आएगी। कुल मिलाकर के मैं आपको ये सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि मैं आपको एक बॉक्स दे दूँ, एक क्यूबिक बॉक्स दे दूँ और उसके अंदर मैं आपको प्लास्टिक की बॉल्स रखने को दे दूँ, तो आप किस तरह से अरेंज करोगे कि आप ज़्यादा से ज़्यादा बॉल रख पाओ या कम से कम बॉल रख पाओ। और जब आप बॉल को उस गत्ते के अंदर, उस बॉक्स के अंदर रखोगे जो कि क्यूब शेप का है, तो उस कंडीशन में वहाँ पर कुछ ना कुछ स्पेस खाली होगा, कुछ ना कुछ जगह खाली होगी, उस जगह को वॉइड कहा जाता है यानी रिक्तियां कहा जाता है। और जिस तरह से आप उन बॉल्स को अरेंज करोगे उसे पैकिंग यानी संकुचन कहते हैं। एक डायग्राम के थ्रू अगर मैं आपको एक्सप्लेन करूं तो ये मैंने आपको एक बॉक्स दे दिया और आपके जो एटम्स हैं वो स्फेरिकल हैं, तो आप इस बॉक्स के अंदर इस तरह से इसे बॉल्स रखना क्या करोगे, स्टार्ट करोगे। तो आप उन बॉल्स को किस तरह से अरेंज कर रहे हो वो आपकी पैकिंग है, वो आपका संकुचन है। और इनके बीच जो खाली जगह छूट जा रही है वो क्या है, वो आपकी रिक्तियां हैं यानी कि आपकी वॉइड्स हैं। तो ये जो पैकिंग एंड वॉइड्स का जो कॉन्सेप्ट है इसको हम लोग हमारे नेक्स्ट एक्सप्लेनेशन में स्टार्ट करेंगे। थोड़ा सा आपको हिंट देता हुआ चलता हूं कि संकुचन जो है, पैकिंग जो है, हम तीन टाइप की पढ़ेंगे। एक है हमारी वन डायमेंशनल, वन डायमेंशनल का मतलब एक ही डायमेंशन में हम सीधे सीधे बॉल्स को रखते चले जाएं।
दूसरा क्या हो सकता है, टू डायमेंशन मतलब कि लेंथ वाइज और ब्रेथ वाइज दोनों रखा। और एक होती है थ्री डायमेंशन। थ्री डायमेंशन का मतलब एक लेयर ऐसे बनाई, एक लेयर ऐसे, मतलब इस तरह से, इस तरह से, और एक लेयर इसके परपेंडिकुलर बनाएँगे। परपेंडिकुलर बनाने का मतलब इन चारों बॉल्स के ऊपर हमने यहाँ पर एक बॉल रख दी, तो वो three D dimension, three dimension यानी त्रिविमीय संकुचन होगा। तो संकुचन जो है वो तीन तरह का हो सकता है, एक विमीय, द्विविमीय और त्रिविमीय, यानी कि वन डायमेंशनल, टू डायमेंशनल और थ्री डायमेंशनल। वन डायमेंशनल है तो भाई एक ही चीज हो सकती है, भाई आप सीधा सीधा लंबा लंबा रख सकते हो। जब टू डायमेंशन होगा, द्विविमीय होगा, तो उस कंडीशन में द्विविमीय में दो तरह के संकुचन हो सकते हैं, एक हो सकता है स्क्वायर और एक हो सकता है हेक्सागोनल। एंड इसी तरह से थ्री डायमेंशन में भी दो हो सकते हैं, एक स्क्वायर और एक हेक्सागोनल। हेक्सागोनल में दो अरेंजमेंट और पाए जाते हैं, इन पर जो डिस्कशन होगा उसे हम लोग कल डायग्राम के साथ समझेंगे। लेकिन आज जो मैंने आपको संकुचन और रिक्तियों का मतलब बताया है, पैकिंग एंड वॉइड का, इस एग्जाम्पल के थ्रू मतलब समझाने की कोशिश करी है। अगर आप इस एग्जाम्पल को ध्यान में रखेंगे तो कल का कॉन्सेप्ट आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। ओके क्लास, thank you. और ये जो न्यूमेरिकल्स यहाँ पर दिए हैं इसे ज़रूर लगाइएगा।